नवरात्रे कहने को एक धार्मिक डेज के तौर पे कहा जाता है बढ़ इसके फायदे बहुत है अगर अच्छी तरीके से फॉलो करा जाए तो जैसे मैंने पहले बोला था इंडिन डिटॉक्स ऑफ दे इयर नवरात्रों के दौरान आपकी बॉड़ी क्लैंस होती है डिटॉक्स होती है आपकी बॉड़ी से सारे टॉक्सिंस फ्लश आउट होते हैं क्योंकि नवरात्रों के अलावा हम दिन भर आइस क्रीम, सोडा, कोल्ड रिंग, चिप्स जैसे चीजों को खाते हैं बट नवरात्रों के दौरान ही हम लोग बहुत ही अलर्ट होके खाते हैं अलर्ट होने से हम फाल्तू की चीजों का उपयोग नहीं करते हैं हमारी डाइट में रोज घर का खाना खाया जोता है जिसमें घर का खाना कैसा भी होता है हमेशे हल्दी होता है बाहर के खाने से अव्पास जैसे कि हम सब चानते कि नवरात्रे आ रहे हैं, तो हमारा फोकस अव्पास के दुरान खाने पे, खाने के टाइम इंटरवल पे और सबसे ज़रूरी पानी, क्योंकि अब समर भी स्टार्ट हो चुका है, तो हमारा में फोकस खाना और पानी दोने पर उना चाहिए, उपास को रखते हुए, हमें एक बात का सबसे जादा ख्याल ही रखना चाहिए, कि पानी हम जरूर पीते रहे, कम से कम, अगर आप दो लिटर पीते हैं, तो तीन लिटर पीने की कोशिश करें, क्योंकि खाली पेट, आसिड, आसिड रिफलक्स होने का भी जादे चानसे होत हर चीज को solution food होता है, तो अपास में भी food ही main important चीज होती है, अगर आप डिबटिक पेशेंट हैं, तो एक चीज का क्याल रखें, sugar नहीं करें, sugar की जगे आप honey यूज कर सकते हैं, अगर आप लमनेट, चाए, कॉफी कुछ भी लेने, तो आप sugar की जगे honey यूज कर सकते हैं, और यहीं अगर आपका high blood pressure है, तो spicy food की जगे आप normal plain food ले सकते हैं, salt का यूज नहीं करें, normal खाना खाएं, कोई problem नहीं है, आप बिल्कुल अपवास रख सकते हैं, और चीजों में जैसे आप अगर high blood pressure है, तो अबला हुआ खाना खाएं, boiled potato salad खा सकते हैं, जिसमें बिना नम pregnant movements भी उपवास रख सकती हैं, बस उन्हें एक चीज़ का ख्याल रखना हैं, कि उपवास करते हुए जादे देर भुका ना रहें, कोशिश करें हर दो से तीन घंटे में खाएं, क्योंकि अगर उपवास में रखने के चक्कर में भुकी रहेंगी, तो कहीं ने कहीं उनको द किसी भी तरीके की कोई लापर भहिना करें, अगर आपको उपवास के दोरान कहीं पे भी लगता है कि आपकी तबएत खराब हो रही है, तो एक चीज़ का ख्याल रखें, उपवास से जरूरी आपकी हेल्थ है, तो वहीं अगर पानी पिएं और उसके बाद कुछ खाएं, क आपकी तबे ठीक नहीं होती है, तो डॉक्टर को दिखाएं, और वरत की ना सोचें, अपनी हल्थ की पहले सोचें, अकसर ये कोशन पूछ जाता है कि हमें नवरात्रों के दारान कैसी राइट लेनी चाहिए, तो मैं एक सांपल प्लान बताना चाहूंगे, यहां पे जितन कि एक वैसा टाइम होते हैं जब हम बाहर की चीजे सब बंद कर देते हैं और घर का सुष्ट खाना खाते हैं, जिसे बोला जाए तो सुबह की शुरुआत अगर हम एक ग्लास पानी निम्वू के साथ कर दी जाए, उसके बाद दिन का ब्रेकफस्ट जो हम शुरू करें वो अगर अगर वेट लो खुत चुच टू के साथ कर सकते हैं और लंच में अकर हम बात करें तो हम घुल Everybody की चुच बैल में और उसके साथ प्रयोग एंग कर सकते हैं कि यलुटक है अगर किए भू इंग सनेक्vale अगर बात आ रहते हैं.. से पहला फायदा आपकी skin को होता है आपकी skin में glow बढ़ता है आपका वजन कम होने के chances होते हैं इसके अलावा आप पूरे दिन active रहते हो क्योंकि आप भारी खाना कुछ नहीं खाते हो तला भुना नहीं खाते हो salads, fruits, water, इन सब चीज़ों का आप जादे यूज करते हो तो आप पूरे दिन active रहते हो तो नवरात्रे का फायदा ही है नुकसान को ही नहीं है अगर अच्छे से follow करी जाए नुकसानी की तरीके पर हो सकता है अगर आप market का processed chips वगएर खाओगे तो तला भुना वो सब ना खाएं तो अच्छा है पहली बार उपास जो लोग रखते हैं उनके लिए थोड़ा मश्किल होता है उपास रखना क्योंकि जो लोग बहुत भार का खाते हैं और junk food खाते हैं उनके लिए बहुत मश्किल होता है उपास रखना लेकिन कोशिश करें कि उपास रखते time हर दो से तीन घंटे में कुछ खाएं और अगर जादे भूख लग रही है तो आप सैलेट का बड़ा वूल खाले छोटी की जगे, ड्राइ फूट्स खाएं, दूद्ध पीएं, कॉफी पसंद है तो कॉल्ड कॉफी बना के पी लीजे, चाय पसंद है तो चाय पी लीजे, और शेक्स, और जूस कोल्डरिंग का शौक है तो आप फूट जूस पी सकते हैं, गर्मिया आ चुकिए, आप फूट शेक्स पी सतने हैं, स्मूदी पी सतने हैं, उससे ना तो आपकी भूख भी खतम होगी, दूसरा आपकी डाइट भी अच्छी और हल्थी रहेगी, तो इसमे बॉट काुस जो होता है, वो होता है खाली पेट, खाली पेट रहने से अपने आप बनते हैं, हमारे स्टमख में अल्वेड़ी असे बढ़ता जाता है, तो सबसे बड़ी चीज ही होती है, उपवास में जैसा मैंने पहली भी पोला था, दो से तीन घंटे में कुछ ना आसकता है, उपवास, येस, आज की पीड़ी उपवास सबसे ज़्यादा वेट लॉस के लिए रखती है, हाँ, उपवास रखने से वसन कम भी हो सकता है, और बढ़ भी सकता है, बस ये पता होना चाहिए, ये क्या खाना है, जैसे कि मैंने आपको अपनी डाइट बताई थी सुबे से लेके रात तक आप ये खा सकते हो, अगर आप उस राइट को फॉलो करो, और सिक उसी पे ही स्टिक रहो और आपकी किसी चीज़ पर ने खाओ, तो डेफिनिटली आपका वेट लॉस भी होगा, आपकी स्किन भी अच्छी होगी, आपकी हल्थ में इप्रूब्में और अगर आप डाइबेटीज, थाइरोइड और वेट लॉस इन सब किसी बीजियों से परिशान हैं, वो इन सब चीज़ों में आपकी हल्प भी करेंगें